कैसा भी हो इंसान, ये वशीकरण होकर रहेगा। नमस्कार मित्रों, स्वागत है siddhtottke channel पर आप सबका एक बार फिर से। आज की वीडियो में वशीकरण का एक ऐसा प्रयोग आप जानेंगे जिससे कि पार्टनर कितना भी गुस्सैल हो, चाहे वो आपसे अलग ही रह रहा हो या फिर आपको धोखा दे रहा हो या आपका रिश्ता खराब करने पर तुला हो या फिर रिश्ते में आपको सम्मान नहीं मिलता हो या फिर वो किसी के बहकावे में आ गया हो और रिश्ते को ख़राब कर रहा हो, वो चाहे कोई तीसरा व्यक्ति हो जो उसको अपने प्यार के जाल में फंसाने की कोशिश कर रहा हो, तब भी आप इस उपाय को करना और ये वशीकरण ज़रूर होगा और इस वशीकरण से आपका पार्टनर आपका ज़रूर हो जाएगा। कैसे करना उपाय वो सब कुछ जानेंगे, उससे पहले कृपया siddh totke channel को सब्सक्राइब करें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें जिससे आने वाली वीडियोज़ की जानकारी आपको मिलती रहे और इस वीडियो को शेयर कर दें अपने सभी दोस्तों को ताकि वो भी इसका प्रयोग करके अपनी लाइफ को बेहतर बना सकें। तो आइए बात करते हैं आपको उपाय क्या करना है। दिन रविवार या मंगलवार को इस उपाय को करना है। मंगलवार ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि आपको हमने बता दिया कि अगर आप वशीकरण करना चाहते हैं तो आपको ताकत की आवश्यकता पड़ती है और ताकत के बारे में हमने एक नहीं बहुत समय से बहुत सारे वीडियोज़ में, इवन जो पुराना चैनल था उस पर भी हमने आपको इससे संबंधित उपाय दिए थे। तो आपको रविवार या मंगलवार को इस उपाय को करना है। एक मंत्र रहेगा, मम वशम कुरु कुरु मम वशम कुरु कुरु संतम भवम स्वाहा। यह 21 बार पढ़ना है। यह मंत्र आपको 21 बार पढ़ना, आपको लिखा हुआ मिल जाएगा तो आप नीचे जो पिन कमेंट रहेगा आप वहाँ पर भी पढ़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं, स्क्रीन पर भी आपको हो सकता है दिख जाए। तो इस, इस मंत्र को 21 बार आपको पढ़ना है। सुबह में करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, 9 बजे से 11 बजे के बीच में कर लीजिए या फिर सुबह सुबह कर लीजिए। सुबह सुबह करते हैं तो 4 से 6 के बीच में कर लीजिए। शांति से करना है, स्वच्छता के साथ में करना है, ये बात ध्यान रखिएगा विशेष प्रकार से। और किसी भी गलत उद्देश्य के साथ मत करिएगा। जैसा कि मैंने कहा है कि आपका पार्टनर कैसा भी हो, तो वो पार्टनर केवल पति नहीं, पत्नी नहीं, बल्कि प्रेमी या प्रेमिका भी हो सकते हैं, उनके लिए भी ये उपाय किया जाएगा। तो इसको करने के लिए आपको आवश्यकता किन चीज़ों की है, मंत्र तो हमने आपको बता दिया एक, और अभी इसका एक पार्ट बाकी है जो आगे बताएंगे। तो आपको करना क्या है, आपको एक चाकू लेनी है, एक गिलास पानी लेना है। कांच का गिलास लेंगे तो सबसे अच्छा रहेगा। कांच के गिलास में पानी लेना है। उस व्यक्ति की फ़ोटो चाहे ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन हो, यानी मोबाइल में हो तब भी चलेगा, और अगर आपके पास प्रिंट में है तब भी चलेगा। उसकी फ़ोटो अकेली होनी चाहिए, यही इतना ध्यान रखना है। उसको अपने सामने रख लीजिए। मंत्र आपको 21 बार पढ़ना है। पढ़ते समय आपको क्या करना है, अपने दाहिने हाथ में चाकू पकड़ना है, राइट हैंड में चाकू पकड़ना है और लेफ्ट हैंड में आपको पानी वाला गिलास पकड़ना है।
और आप जब 21 बार मंत्र को पढ़ लें तो इसके बाद आप चाकू को पानी में डालिएगा। तो चाकू जैसे पकड़ा जाता है वैसे ही पकड़िए, यानी उसका फल आपको नहीं पकड़ना है, हैंडल पकड़िएगा और फल को आपको डालना पानी के अंदर और फिर उसे निकाल लीजिएगा। ठीक है, एक काम ये भी कर सकते हैं कि आप पानी में डालकर क्लॉकवाइज उसको तीन बार घुमा भी सकते हैं, तो तीन बार घुमा दीजिएगा। कोई इसमें खर्च वाली बात ही नहीं है कोई भी, केवल समय लगेगा, थोड़ा सा ध्यान लगेगा आपका, धैर्यपूर्वक करना है आपको, ये आप कर लीजिए। इसके बाद अब जो पानी है आपके गिलास का, इसको फेंकने से पहले आप इसमें थोड़ा सा थूक दीजिए। थूकने के बाद आप इसे ले जा कर के किसी भी कांटे वाले पेड़ में गिराइएगा, घर से बाहर करिएगा ये कार्य कि घर से बाहर किसी कांटे वाले से घर में कांटे का फूल पौधा लगाते भी नहीं हैं, लेकिन बहुत सारे लोग घर में कैक्टस लगाते हैं, तो इसलिए कह रहा हूँ घर में नहीं, आपको बाहर जाके ये कार्य करना है कि किसी कांटे वाले पेड़ पर आपको ये जल छोड़ देना है। और छोड़ते समय आपको क्या कहना है, शमशानी कलुआ तुम्हें मामा की आन, ये कहना है। ये भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिखा हुआ मिल जाएगा, तो आप अच्छे से पढ़ लेना, या आप वेबसाइट पे जा सकते हैं, वहाँ पर भी लिखा हुआ मिल जाएगा, तो वहाँ पर भी आप इसको पढ़ सकते हैं। ये उपाय आप कर लीजिए, आपका प्यार, आपका पार्टनर आपका होकर रहेगा। किसी भी तरह की समस्या है तो वो समस्या दूर हो जाएगी और वो पार्टनर फिर आपका हमेशा रहेगा। और हाँ, पार्टनर अपना बनाने के पीछे जो बात है वो क्या है कि हम उसको परेशान नहीं करना चाहते, हम उससे प्रेम चाहते हैं, हम उसके साथ सद्भाव से रहना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि जितना प्यार हम उसे करते हैं वो भी हमें उतना प्यार करे। हम चाहते हैं कि वो भी हमारी फ़िक्र करे, वो भी हमें उतनी ही तवज्जो दे जितना हम उसे तवज्जो देते हैं, जितना हम उसके पीछे भाग रहे हैं। तो मैं ये वीडियो उन सब लोगों से कहता हूँ करने के लिए, विशेष तौर से जिन लोगों का कार्य नहीं हुआ है, वो चाहे वशीकरण के पीछे भागे हैं तब भी नहीं हुआ है, वो खुद से ये वाला वशीकरण कर लें अपने पति के लिए, प्रेमी के लिए, धोखेबाज प्रेमी के लिए, या फिर धोखेबाज पति के लिए, या पत्नी के संदर्भ में, प्रेमिका के संदर्भ में भी इसे कर सकते हैं। ये करिए। ये करने के उपरांत आपको जो लाभ मिलेगा वो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इस उपाय को करना मिस नहीं करना है, इसे ज़रूर बताना है। कोई सवाल या सुझाव है इसके अलग तो आप हमसे बात कर सकते हैं siddhtottke at the rate C M four पर, या फिर astro help at the rate C M four पर।
आप हमसे डायरेक्टली मैसेज भेज सकते हैं, वेबसाइट पे जा कर के व्हाट्सएप पे आप मुझे मैसेज भेज सकते हैं। अपनी date of birth, birth time और बर्थ प्लेस के साथ में भेजिएगा। अगर आप कुंडली से संबंधित कोई जानकारी हासिल करना चाहते हैं या अपने ग्रहों की स्थिति जानना चाहते हैं या किसी समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं इस प्रकार की, तो उसके लिए ग्यारह सौ रुपये की फ़ीस है जो आप हमें भेजते हैं और बदले में हम आपको संबंधित उपाय और क्या स्थिति चल रही है आपकी जिसके कारण आप परेशान हैं और कैसे आप उससे बचने का प्रयास करेंगे, कैसे कम होगी ये समस्या, वो सब जानकारी हम आपको देंगे। एक बात पहले मैं आपको बता देता हूँ, जैसे ज़्यादातर लोग चाहते हैं कि वो ऐसे पूछते हैं कि मेरा काम हो जाएगा, तो आपका काम हो जाएगा या नहीं होगा, ये एक तो तरीका है कि प्रश्न कुंडली से तुरंत देख करके बोला जा सकता है कि हाँ ठीक है आपका काम होगा या नहीं होगा, वहीं पे बताया जा सकता है। लेकिन ये हर बार संभव नहीं है, एक ही दिन में कई लोगों के प्रश्न का जवाब एक ही सवाल का दे पाना मुश्किल है। तो क्या करना है, करना यह है कि आप भेजेंगे, कुंडली देखी जाएगी, उसके अनुसार उपाय बनेंगे, उसके अनुसार समस्या को समझा जाएगा, उपाय बनेगा और वो आपको बताया जाएगा। कौन से परहेज आपको करने हैं, किस देवी या देवता की पूजा करनी चाहिए, घर में किस प्रकार का संबंध रखना है, किससे दूर हटना है, किसके पास जाना है, ये सारी बातें कुंडली को देखने के बाद पता चलती हैं। तो उसी के बाद ही ये तय हो पाता है कि आपका काम हो रहा है, हो सकता है या नहीं, या फिर होगा तो देर लगेगी या बिल्कुल नहीं होगा। ठीक है, तो अभी तक तो बड़ी अच्छी बात यह रही है कि जिन लोगों का मैंने देखा है उनके में देर है, नहीं वाला अभी तक नहीं मिला है। तो जिन लोगों को, जिन लोगों से मैं कहना चाह रहा हूँ वो समझ भी रहे होंगे, और जो लोग अभी नए नए चैनल से जुड़े हैं या अभी आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो धीरे धीरे आप भी समझ जाएंगे कि मैं कैसे बातें करता हूँ। मेरे लिए आप सब बहुत मेरे करीब हो और मैं उसी के अनुसार आपसे बातचीत करता हूँ। वीडियो के माध्यम से बात करना मुझे थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है। तो अब आपको क्या करना है, उपाय जैसा हमने बताया वैसा करेंगे, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ करेंगे, कोई डर नहीं है, कोई समस्या नहीं है, दुरुपयोग आप करने नहीं जा रहे हैं, आप खुशी से उपाय करने जा रहे हैं और अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बनाने के लिए करने जा रहे हैं। ना किसी को आप परेशान करने जा रहे हैं, ना आप किसी की परेशानी हैं। तो जो भी माताएं या बहनें अपने ससुराल में नहीं हैं, अपने घर पे रहना पड़ रहा, वो भी इस उपाय को करेंगी तो उनका बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा। उनका पार्टनर, उनका परिवार उनका सपोर्ट करके उनको अपने साथ रखने लग जाएंगे, उनको सम्मान मिलेगा उनके रिश्ते में। तो ये बहुत अच्छी बात होने वाली है। जिन लोगों के साथ ये समस्या है कि उनका परिवार नहीं मान रहा शादी ब्याह करने के लिए, तो वो लोग भी इस उपाय को करके शादी के लिए थोड़ा बहुत प्रयास कर सकते हैं।
लेकिन विशेष रूप से ये आपके पार्टनर के लिए है। तो उम्मीद करूंगा आपको सारी बातें समझ आ गई होंगी, सब कुछ आप समझ गए होंगे। अगर बहुत लंबे समय से या बहुत ज़्यादा बुरी तरह से झगड़ा वगड़ा हुआ रहा हो पार्टनर से और फिर बातचीत बंद है, तो पहले आप एक बार इसे करना, रिज़ल्ट देखना, फिर इसको दोहरा लेना अगले रविवार या अगले मंगलवार को, ठीक है। जब तक चीज़ें बिल्कुल नहीं ठीक हो जाती आप इसे दोहरा सकते हैं, लेकिन ज़बरदस्ती किसी के साथ नहीं करनी है, फिर से कहता हूँ। और इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।